हेलो एवरीवन, सो आज वाकई बैड न्यूज़ है, काफ़ी बड़ा बैड न्यूज़ आज आया है। आज विस्त axis bank ने दो तीन कार्ड को डाउनग्रेड कर दिया है, इवन विस्तारा को किया है कुछ, और मेन तो जो डाउनग्रेड किया इन्होंने axis ace को पूरा बर्बाद कर दिया। जो axis axis जो एस कार्ड था जिसका जो चार्म था टू परसेंट अनलिमिटेड कैशबैक, वो पूरी तरह ख़त्म करके वन पॉइंट फाइव परसेंट पे ला दिया। तो अब axis ace मुझे लगा ही था डाउनग्रेड करेगा, क्योंकि अभी बहुत ही ईजी वे में अप्रूवल दे रहा था सबको। इनफैक्ट कि प्री अप्रूव्ड हद से ज़्यादा लोगों को मिल रहा था axis ace. तो हम मुझे लग ही रहा था कि कुछ तो इसका डिवोल्यूशन चलने वाला है, और हुआ भी यही कि अभी जो कार्ड है ये डिवैल्यू हो चुका है। और इवन कि एक Indian Oil credit card है जिसका मैं जस्ट अभी इस्तेमाल ही कर रहा था, मैंने ऑलमोस्ट चौदह से पंद्रह हज़ार रुपया, चौदह से पंद्रह एज जो माइलस्टोन मैंने अचीव किया था उसको जस्ट मैंने कन्वर्ट करके मैंने सी बी पॉइंट में कन्वर्ट किया था। तो उसका तो बहुत ही भारी DEVALUATION है। आप सुनोगे तो आप भी हैरान हो जाओगे कि इंडियन ऑयल के साथ ऐसा कैसे कर दिया। और इनफैक्ट एस के साथ तो पूरा ख़त्म ही कर दिया। खैर अब कोई अब एस कार्ड लेगा नहीं, जिसके लिए पागल अब होने वाला नहीं है लोग, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि क्या एग्जैक्टली डिफरेंस हुआ है यहाँ पे। सबसे पहले बात कर लेते हैं axis Ace credit card के लिए कि ये होगा बीस अप्रैल 2024 से ये इफेक्टिव होगा। उसके अंदर जो मेन पॉइंट इन्होंने ये डिफाइन किया हुआ है, देखिए कि सबसे पहला कि जो अनलिमिटेड कैशबैक मिलता था, ठीक है, spend on other transaction Google Pay और अलग प्रीफर्ड मर्चेंट के बाद जो ट्रांजेक्शन मिलता था अनलिमिटेड दो परसेंट कैशबैक, अब उसको उन्होंने वन पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया है, जो कि आपका फ्लिपकार्ट आपका फ्लिपकार्ट एक्सेस कार्ड में वन पॉइंट फाइव परसेंट मिलता था, सेम वैसा ला के सेम पोजीशन पे रख दिया। तब ये कार्ड का चार्म पूरी तरह ख़त्म हो गया। और यूटिलिटी पेमेंट करते हैं इस कार्ड से अदर देन गूगल पे, तो उसके ऊपर भी कोई रिवॉर्ड पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। ये दो पॉइंट इन्होंने हाईलाइट किया है। और जो थर्ड पॉइंट इन्होंने हाईलाइट किया है वो ये कि इसके बाद से जब भी आपको लाउंज एक्सेस करना पड़ेगा तो आपको मिनिमम स्पेंड फिफ्टी थाउजेंड करना पड़ेगा प्रीवियस थ्री कैलेंडर मंथ, यानी कि पास्ट थ्री मंथ्स में टोटल फिफ्टी थाउजेंड का आपको स्पेंड करना पड़ेगा, तभी आप लॉन्च के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और जो अगर किसी को फ्रेश कार्ड मिलता है तो उनके लिए ये कंडीशन एप्लीकेबल नहीं होगा। जो इनिशियली या फर्स्ट टाइम कार्ड इशू करते हैं तो उनको बिना स्पेंड का ही मिल जाएगा। बट लेकिन जैसे ही आप ओल्ड कस्टमर हो जाएंगे तो आपका पिछले थ्री मंथ्स में आपका फिफ्टी थाउजेंड का स्पेंड होगा, तभी लॉन्च आपको मिलेगा axis ace के साथ। तो इस कार्ड पूरा बेकार हो गया, कोई फ़ायदा नहीं है इस कार्ड का, अब अप्लाई करके रखने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। सो, अभी बात करते हैं दूसरे कार्ड का, Indian Oil Axis Indian Oil है, उसका भी बहुत बड़ा बड़ा इसमें चेंजेस कर दिया है। सबसे पहला जो इन्होंने किया था, अभी वेलकम बेनिफिट पे इन्होंने कंडीशन रख दिया है कि अगर कोई फर्स्ट थर्टी डेज में हंड्रेड रुपीज़ करेगा तो फाइव हंड्रेड एज रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, टू फिफ्टी तक स्पेंड करेगा तो बारह सौ पचास और फाइव हंड्रेड करेगा तो बारह सौ पचास। तो मैक्सिमम आप बारह सौ पचास एज पॉइंट ही एज अ वेलकम बेनिफिट आप अर्न कर पाएंगे, जिसकी वैल्यू टू फिफ्टी रुपीज़ होगी, ठीक है। ये कंडीशन इन्होंने जो डाला हुआ है, पहले कंडीशन नहीं था, आप कुछ भी स्पेंड करते थे टू हंड्रेड एनीथिंग जो अमाउंट वो आ जाता था।
अभी क्या किया है इन्होंने, और एक चीज़ इन्होंने कर दिया है, क्या पर इसका जो सबसे भारी DEVALUATION जो इन्होंने कर रखा हुआ है वो ये कर दिया कि इसका जो फ़ी जो वेव ऑफ होता था फिफ्टी थाउजेंड स्पेंड करने के बाद, अब देखिए मैंने लिया था कि चलो फिफ्टी थाउजेंड स्पेंड करके मैं रीच कर लेता था यूपीआई पेमेंट करके। अब चूँकि इन्होंने क्या कर दिया है कि अब वही चीज़ अगर आपको थ्री पॉइंट फाइव लाख स्पेंड करना पड़ेगा एक साल के भीतर, तब आपका नेक्स्ट ईयर का फ़ी वेव ऑफ होगा, जो कि बहुत ही गलत काम किया इन्होंने। आप इतना कौन बढ़ा देता है, आपका स्पेंड होना चाहिए और ऊपर से थ्री पॉइंट फाइव लाख, ये बहुत बड़ा अमाउंट है। आप सोचिए फिफ्टी थाउजेंड था किसी कार्ड का और तीन लाख कर दिया, साढ़े तीन लाख कर दिया, तो ये बहुत बड़ा बात है कि आपने साढ़े तीन लाख रुपए इसको बना दिया। तो ये वाकई बहुत बड़ा DEVALUATION है। कम से कम इसको आप रखते भी एक लाख कर देते ज़्यादा से ज़्यादा, बट थ्री पॉइंट फाइव लाख बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। और बहुत सारे अदर कंडीशन इन्होंने इम्पोज कर दिए हैं, फ्यूल चार्ज वेवर के, और मैक्सिमम वेवियर आपको फिफ्टी, फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ मिलेगा, इस फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। स्क्रीन पे बाकी मैं डिटेल्स में डाल दे रहा हूँ, पूरा डिटेल में नहीं करते हैं, पॉज करके आप पढ़ लीजिएगा। और भी दुनिया भर का इन्होंने कुछ एक्सक्लूजन वगैरह भी कर लिया है, पूरे स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं, आप डिटेल पॉज करके पढ़ सकते हैं। अभी मैं बात करता हूँ कि Axis bank Vistara credit card के लिए, उस पर भी बहुत अच्छा खासा DEVALUATION कर दिया है, वो भी मैं बताता हूँ। जस्ट कुछ दिन लगते ऐसे लग रहा है कि वो लोग ना मेरी वीडियो देख रहे हैं कि पता नहीं मैं जो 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 चीज़ें करा है उन सबको DEVALUATION। जैसे मैंने axis का इंडियन ऑयल मैंने लिया, मैंने उनसे एज को ट्रांसफ़र कर लिया मैंने। अब सॉरी मैं एक पॉइंट और बताना मैं भूल गया। अभी मैं आपको एक पॉइंट और बताता हूँ जो कि जस्ट मैं ऐसा लग रहा है कि उन्होंने मतलब ऐसा लग रहा है मेरी वीडियो देख करके ही सब DEVALUATION कर दिया, ऐसा लग रहा है। मैंने जैसे कि Axis Ace sorry Axis Indian Axis Indian Oil credit card से मैंने आपका माइल्स पॉइंट ट्रांसफ़र कर लिया मैंने सी वी पॉइंट्स में। अभी क्या किया, उस वक्त फ्री था, अभी क्या वन नाइन्टी नाइन प्लस जीएसटी कर दिया, उसका चार्ज हो रहा है। जब भी आप माइल्स या किसी पॉइंट ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको वन नाइन्टी नाइन प्लस टैक्सेस आपको फीस देना पड़ेगा। और अगर कहीं पर रिडम्पशन करते हैं तो फोर्टी नाइन प्लस, चलिए वो तो पहले से ही इनका था। और उसके ऊपर भी इन्होंने लगा रखा है अप टू टेन थाउजेंड, उसके ऊपर करेंगे तो नाइन्टी नाइन, मतलब अगर टेन थाउजेंड से बिलो रिडम्पशन करेंगे तो फोर्टी नाइन प्लस जीएसटी, और टेन थाउजेंड से ऊपर एज रिवॉर्ड करेंगे तो नाइन्टी नाइन प्लस जीएसटी। जो माइल पॉइंट ट्रांसफ़र वाला था उसके ऊपर फीस लगा देना, ये बहुत गलत था, जो कि पहले बिल्कुल नहीं लगता था, ठीक है। ये एक पॉइंट हो गया, ये बहुत ही ख़राब पॉइंट कर दिया। जो मैंने जस्ट अभी वीडियो ही बनाया था, मैं सोचा था आपको अपलोड करूँगा, मैंने माइल्स में ट्रांसफ़र करने का, अभी जस्ट इन्होंने वो कर दिया। अभी विस्तारा से, axis Vistara से ही मैंने अभी कुछ दिन पहले ही मैंने इंश्योरेंस पेमेंट किया था, जिसका मुझे वाउचर मिला था। अभी देखिए स्पेंड और इंश्योरेंस और ज्वेलरी भी मैंने परचेज किया था, तो उसके ऊपर भी इन्होंने कर दिया है DEVALUATION। अब कोई एलिजिबल और सी बी पॉइंट्स नहीं मिलेगा और ना ही माइलस्टोन बेनिफिट मिलेगा। अब बताइए विस्तारा पॉइंट पे ये भी ख़त्म कर दिया, मतलब आप इंश्योरेंस विस्तारा कार्ड से करेंगे, ज्वेलरी परचेज करेंगे तो कोई भी सी बी पॉइंट्स या माइलस्टोन बेनिफिट नहीं मिलेगा। और ये सब एक मई दो हज़ार चौबीस से होगा। अब, अब एक और पॉइंट और कि अब इन्होंने अब माइलस्टोन, अब, अब जो एयरपोर्ट, सोचिए ये एक फ्लाइट कार्ड है, ट्रैवल कार्ड है, ट्रैवल कार्ड होते हुए यहाँ पे मिनिमम स्पेंड का क्राइटेरिया लगा दिया है। आप इमेजिन करिए Axis bank Vistara platinum credit card एक ट्रैवल कार्ड है, और ट्रैवल कार्ड के ऊपर आप लाउंज एक्सेस करने के लिए पिछले थ्री मंथ्स में आपको फिफ्टी थाउजेंड का स्पेंड करना पड़ेगा, जैसे कि आपका Axis Indian Oil में किया है।
सॉरी जैसे कि आपका axis Ace कार्ड में किया हुआ है, सेम ऐसे यहाँ भी कर दिया कि फिफ्टी थाउजेंड पास थ्री मंथ्स में अगर आप स्पेंड करते हैं तब जा कर के आपको लाउंज एक्सेस मिलेगा। और न्यूली कार्ड वाले को ऐसा क्राइटेरिया रीच करने की ज़रूरत नहीं। अब पता नहीं axis bank वाले क्या चाहते हैं कि इनका कार्ड शायद अब यूज़ करना बंद कर दें, क्योंकि इनका ही सबसे सारे कार्ड्स डिमांड चल रहे थे। तो ठीक है, चलिए इन्होंने डिवैल्यू कर दिया। लग ही रहा था कि DEVALUATION होगा, पर इस कदर DEVALUATION करेगा, बाप रे बाप, इम्पो मुझे नहीं ऐसा इस कदर करेगा, मुझे ये नहीं लगा था। खैर इस DEVALUATION से ये तो मुझे लग ही गया था, क्योंकि जैसे ही अभी इस मंथ में सबसे ज़्यादा अप्रूवल आने लग गए थे axis Ace कार्ड के, मैं उसी वक्त समझ गया कि इसका DEVALUATION होना है कंफर्म। और मुझे डर है कि कहीं axis एयरटेल कार्ड ना करे, उसका भी DEVALUATION ना कर दे लोग, मुझे नहीं पता, अभी मेरे पास तो कोई ईमेल नहीं आया। सो ओवरऑल ये कुछ है सो के लिए, या बहुत ज़्यादा मार्केटिंग चल रहा था तो समझ ही आ रहा था कि कुछ होने वाला है। लेकिन एस कार्ड पूरी तरह बेकार हो गया है। अब उस कार्ड को लेने का कोई लॉजिक नहीं बनता, क्योंकि आपको टू परसेंट का कैशबैक अब नहीं मिलने वाला, वो भी अनलिमिटेड हर ट्रांजेक्शन, वो हो गया वन पॉइंट फाइव परसेंट। तो वो कार्ड बिल्कुल भी अवॉइड करने का है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, धन्यवाद।